नमस्कार दोस्तों मैं नीरज आप सब का स्वागत करता हूँ आपका अपना चैनल ब्लैसिंग चैनल में जो दोस्त गराम सची हो एकजाम की त्यारी कर रहे हैं ये वीडियो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा भैतरीन है बिल्कुल भी स्किप ना करें वीडियो को बड़ी द हुकम सिंह की सिफारिष पर हुआ था राज़य का राज़य का गठन ँनाम सिंह siyaa s debate में जो हुकम שמץ है इनका पूरा इदि समिति का नाम पुछा जाय तो सरदार हुकम सिंह समिति ये नाम रहेगा तो जो सरदार हुकम सिंग है ये इनके बारे में दीप बताया जाए तो ये 1967 से लेकर 1972 के बीच में राजस्थान के राजयपाल भी रहे थे नेक्स क्यूशन है कि सेख चिली का मकबरा कहां पर है तो हमारा नस्वर रहेगा थाने सर में इस क्यूशन को हम याद कैसे गर सकते हैं उस पर बात करते हैं कि सेख चिली का मकबरा थाने सर में है तो हम याद कर सकते हैं कि सेख चिला रहा था थाने में सर पटक पटक कर नेक्स क्यूशन है कि सुर्दास कि सासक के समकालिन थे ये क्यूशन बहुत बार पुछा गया है दिखने में बिलको असान क्यूशन है लेकिन पूछा गया है तो यह हमारा नस्वर रहेगा अकबर के ये समकालिन थे सूर्दास से related काफी क्यूशन पूछे जाते हैं जनम से अंदे थे बिर्ज में ये हुए थे और बिर्ज भासा का ये यूज करते थे अपनी रचनाओं में काफी रचनाओं जो पूछी जाती है जैसे कि सुर्षागर, सुर्षावली, साहिते लहरी, नल, दमयन्ती, ब्याहलो नेक्स क्यूशन है नेक्स क्यूशन है कि मस्रूम उत्पादन में हर्याना का कोँ सा स्थान है तो हमारा आंस्वर रहेगा पर्थम स्थान है मुस्रूम उत्पादन में हरियाना का अगर पूछा जाए कि हरियाना में किस जिले में सबसे ज़्यादा मुस्रूम उगाई जाती है तो हमारा आंस्वर रहेगा सोनी पत में स्थीत है गुरू गराम से काफी कुछ से निकल कराते हैं जैसे कि हर्याना में जो सीतला माता मंदिर है जो कि गुड़गाओं के अंदर है हमें पता है उसका निर्मान किस वास्तु सहली में हुआ था या किस वास्तु सहली में है तो ये कुछ से काफी बार पुछा जाता है कि सितला माता जो मंदीर है उसको वो किस वास्तु सहली में है तो हमें पता होना चाहिए कि राजस्थानी वास्तु सहली में इसका निर्मान किया गया है और काफी प्रेटरंस कल है या हम ये कह सकते हैं कि साइबर सीटी हर्याना में साइबर हब के नाम से कौन सी सीटी को जाना ज स्थित है ये भी गुडगाओं में है सुल्तानपूर पक्सी अभ्यारन कहां पर है ये भी गुडगाओं के अंदर ही आता है ये काफी कुशन निकल कर आते हैं नेक्स कुशन की तरफ बिढ़ते हैं नेक्स कुशन है कि राष्ट्य दुगद अनुसंधान कहां पर स्थित है देखो दोस्तों ये कुशन कई बार पूछा गया है तो हमें पता होना चाहिए कि राष्ट्य दुगद अनुसंधान करनाल के अंदर स्थित है और करनाल युम्ना नदी के टट पर बसा हुआ है और कर करन ने कौन सा नगर बसाया था राजा करन ने कौन सा नगर बसाया था करनाल को बसाया था तो करन ने ये करनाल को बसाया था और करनाल से काफ़ी कोशें निकल कर आते हैं जैसे कि कलंदर साह गुम्मद कहां पर स्थित है करनाल के अंदर है सावनी जर्च कहां पर स्थित है य क्योंकि कहा जाता है कि बारस्थली के नीचे गंगा बहती है और बरसालू बरसालू को इसलिए महत्वपुन माना जाता है कि बरसालू के अंदर नाग देवता का बहुत पुराना मंदिर है और यहां की मानिता यह है कि कितना भी विसेला साप आपको काट ले आगर आप नाग बरसालू की माननेता है और इसका एक बहुत बड़ा उधारन भी है कि बरसालू के अंदर आज तक कोई भी व्यक्ति साब का काटा हुआ नहीं मरा है तो यह बहुत ही मैतबर्म क्यूशन था और इसके अंदर हमने काफी क्यूशन कवर किये है नेक्स क्यूशन है एसिया का सबस सबसे बड़ा क्याक्टस गार्डन कहां पर स्थिथ है तो हमारा नंसवर आहेगा पुशन दक प्रिखेम अरहिए हमारा अंस्वर हैगा पंचकुला तो पंचकुला का गठन हुआ था 15 अगस्त 1995 एसीवी में और यहां पर बहुत ज़्यादा इप्रोटेंट क्योशन यह आता है कि गिर परजनन के अंदर कहां पर है तो यह पंचकुला के अंदर है टिकरताल जील कहां पर है पंचकुला में हर चंडीगड हमारा अंस्वर रहेगा लेकिन यदि ऑप्शन के अंदर चंडीगड नहीं है और पंचकुला है तो हमारा अंस्वर पंचकुला रहेगा नेक्स क्यूशन है हरियानवी उपन्यास जाडू फिरी की रचना किसने की तो हमारा अंस्वर रहेगा राजा राम सास्त्री नेकी ये क्यूशन सभी बच्चों को लगबग याद ही रहता है जो त्यारी करते है हेचा अस्था के तो आज मैं यह बताता हूँ कि ये क्यूशन बार बार पूछा क्यों जाता है कि जाडू फिरी की रचना किसने की तो जाडू फिरी जो ये जो उपंयास है ये बार बार इसलीए पूछा जाता है क्योंकि ये तो आप रहे tuh में गया हुआ त क्या empresдел काना और हर्यानमी भासा में लिखा हुआ पहला उप्रन्यास कौन सा है ये ऐसे करके कुश्चन पूछा जाता है एक कुश्चन पीछे रहे गया था जो पीछे कुश्चन था कि राष्टे दुग्द अनुसंदान कहां पर है और हमारा अन्सवर था करनाल तो करनाल एक कुश्चन ये भी आता है कि कलपना चावला का जनम कहां हुआ था तो कलपना चावला का जनम भी करनाल के अंदर हुआ था एक जुलाई 1961 मेरे नेच्स कुश्चन है कि महभारत के समय हर्याना को किस नाम से जाना जाता था ये questions अक्सर बच्चे गलत करके आते हैं क्योंकि तीन नाम से जाना जाता था महाभारत के समय हर्याना को बहुधान्य मयूर भूमी दर्सान तो कई बार दर्सान आता है तो हमें बहुधान्य याद रहता है तो हम गलत करके आ जाते हैं तो मैंने एक छोटी सी ट्रिक मनाई है जिससे आप याद कर सकते हैं जैसे कि भारत की महान बहु मयू यहां मयूर भूमी को डिनोट करता है और दर्सन मतलब दर्सान ये तिनों शब्दों को आप याद कर पाएंगे आसानी से डिनोट कर पाएंगे और भड़ते हैं नेक्स क्यूशन की तरफ नेक्स क्यूशन है कि हरियाना का सबसे प्राचिन हडपा स्थल कहां पर खो जा गया है या कहां पर है ऐसे करके क्यूशन आ सकता है तो हमारा अंस्वर रहेगा कि भिर्धाना ये क्यूशन ऐसे भी आ सकता है कि भिर्धाना हरियाना के किस जिले में स्थित है तो भिर्धाना फ 7570 इसापूर यह स्थल पुराना है अरपा स्थल तो नेक्स क्योशन है हरियाना सरकार ने किस गाउ का नाम सरस्वतिनगर रखा है तो हमारा अस्वर रहेगा मुस्तफाबाद का नाम सरस्वतिनगर रखा गया है नेक्स क्योशन है कि हरियाना का गांधी किसे कहा जाता है तो हमारा अस्वर रहेगा मूल चंद चैन को हरियाना का गांधी कहा जाता है यह एक सवतंतरता सेनानी थे इनका जनम गोहाना के अंदर 1915 ECV में हुआ 12 सितंबर 1903 में इनकी डैथ हुई इंडियन नेशल कांग्रेस के यह मेंबर भी थे तो इस क्योशन में इतना ही नेक्स क्योशन में चलते हैं नेक्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् हुआ है तो हमारा अंस्वर रहेगा सुई जो की भिवाने के अंदर है नेक्स क्योशन है कि भीम पुरुसकर हर्याना के किस मंतराले द्वारा दिया जाता है तो हमारा अंस्वर रहेगा खेल एवं यूवा मंतराले द्वारा ये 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 द् आ चुका है तो भीम पुरुषकार में पांच लाख रुपीए दिये जाते हैं इनाम सवरूप लेकिन एक बात और साथ में हैं कि पांच हजार रुपीए भत्ता भी दिया जाता है पर मन्त और उस भत्ते को क्या बुलते हैं भीम भत्ता नेक्स क्यूशन है कि प्रान सांकली की रचना किसने की थी तो ये क्यूशन ज्यादा इंपोर्टेंट तो नहीं कह सकता है लेकिन ये आ जाता है कि प्रान सांकली की रचना किसने की थी तो हमारा अंस्वर रहेगा चुरंगी नाथ ने चुरंगी नाथ का दूसरा नाम क्या है ये भी आ सकता है कि पूरन मल की प्रांध साकली की रचना किसने की पूरन मल भी हमारे उप्शन में आ सकता है या चोरंगिनात ये दोनों एकी नाम है मतलब इसके उप नाम है तो इनका जनम कब हुआ था आठवी सती में मतलब आठवी सती में इनका जनम हुआ था तो इस नाम है अरुना देवी तो इस क्योशन में से काफी क्योशन निकल कराते हैं अक्सर पूछा जाता है कि मारकंदा का उद्गम स्थल क्या है तो उद्गम स्थल की यदि बात की जाए मतलब कहां से निकलती है तो हिमाचल परदेश के सिर्मोर जिले में उत्तम वाला बारा बन न अमक स्थान से ये उत्पन होती है और यह हर्यान के काफी छेतर में बहती भी है और इसी नदी को पवितर नदी भी कहा जाता है ये question निकल कर आता है कि पवित्र नदी हर्याना में पवित्र नदी का नाम किसे दिया गया है वो मारकंदा को दिया गया है और क्यों इसको पवित्र नदी क्यों कहा जाता है ये भी बात आ सकती है तो मारकंदा नदी को पवित्र नदी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके किनारे पे काफी मंदिर है और दूसरी बात कुरुचेतर जिले के जो सहबाद नगर है वो इसी नदी के किनारे पे बसा हुआ है हरियाना में किस सबजी की खेती सबसे अधिक मातरा में होती है तो हमारा अंस्वर रहेगा हर्याना में सबसे ज़्यादा सबजी की जो खिती होती है वो होती है आलू की नेक्स क्यूशन एक्जाम की दिरिष्टी से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा क्योंकि बार बार पूछा जाता है कि युम्ना नदी हर्याना में कहां से प्रवेस करती है कलेसर से अब कलेसर कहा है कलेसर युम्ना नगर में है एक क्यूशन और आता है यहां से ही कि क्लेसर नेशनल पारक कहां पर स्थीत है तो क्लेसर नेशनल पारक कहां पर स्थीत है युम्ना नगर में ही युम्ना नदी की बात आई है तो युम्ना नदी से एक क्विशन और निकल कर आता है कि हतनी कुंड बेराज किस नदी पर है हतनी कुंड पेराज किस नदीपर है वो है युना नदीपर नेक्स क्यूशन भी बहुत ही ज़्यादा इप्रोटेंट है एक्जाम की दृष्टी से कि हरियाना का काली दास किसे कहा जाता है बार-बार पूछा जाता है कि हरियाना का काली दास किसे कहा जाता है तो हमारा अंस्वर रहेगा दीब चंद ब्राह्मन को अगर पूछा जाए कि हर्याना का सेक्स पियर या हर्याना का सुरिय कवी किसे कहा जाता है तो वो कहा जाता है लखमी चंद को जो कि सोनी पत्के थे राज वर्मा के दौरा और यह रिलिज कब हुई है ये भी पूछा जा सकता है ये रिलीज हुई है 17 मई 2019 को नेक्स क्यूशन है हरियाना की कौन सी खिलाडी मार्च 2021 में दुनिया की नमबर वन खिलाडी T20 बल्ले बाज बन गई है देखो दोस्तों हम साथ में करंट अफेर भी कर रहे हैं तो हमारा अंस्वर रहेगा सेफाली वर्मा जो की हरियाना की मार्च 2021 में दुनिया की नमबर वन T20 बल्ले बाज बन गई है नेक्स क्यूशन भी एक्जाम की दृष्टी से बहुत ही ज़्यादा इंपोटेंट रहेगा कि किस हरियाना की किस खिलाडी ने 19 वी राष्ट के पेराथेलेटिक्स चेंपियनसीप में कलब और डिसकस थ्रो में दो सरुन पदक जीते हैं दो गोल्ड मैडल जीते हैं ध्यान रखना तो उनका नाम है एक्ता भ्यान ये भी पुछा जा सकता है कि एक्ता भ्यान किस शहर से या किस गाओं से बिलोंग करती है मतलब किस गाओं से किस शहर से इनका संबन्द है तो अंस्वर रहेगा ये saushar city हरियाना के saushar सहर से ये बिलोंग रखती है और ये भी पुछा जा सकता है कि एक्ता भ्यान किस game में इनोWhereBS जीते हैं तो हम कह सकते हैं कल्ब और डिसकस्त थ्रो में उने दोसरन पदक जीते हैं और यहें चेंपिंटरगाँ थे מא हैं लेकिन यह वीडियो बहुत ज्यादा बड़ी बन ती जा रही है तो मैं दूसरे पार्ट में बाकी के कुर्यू कि ज़रू डालूगा लेकिन ये क्यूशन भी बहुत ही ज़्यादा इंप्रोटेंट रहेंगे क्योंकि क्यूशन बहुत है जो कि एकजाम की दरिश्टी से बहुत ही ज़्यादा मैतर पूर्ण रहेंगे मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए जहिंद